उम साइराम हरहर महादेव आज का साइस अंदेज वक्त का चक्र बहुत तेजी से चलता है और जो इनसान तेज चलता है वही एक दिन काम्याब होता है जो इनसान वक्त के साथ नहीं चलता वक्त उसे बहुत पीछे छोड़ देता है और ऐसा इनसान जीवन में कभी आगे नहीं बढ़ सकता इसलिए वक्त के साथ चलो और खुद पर विश्वास रखो क्योंकि जो इनसान मेहिनत और लगन से कार्या करना जानता है जिसके पास सरद्धा और सबूरी जैसे दो गुण है बहत जीवन में कभी हार नहीं सकता मैं जानता हूँ मेरे बच्चे आपने बहुत लंबे समय तक बहुत दुखों को जहला है और बहुत मुसीबतों का सामना भी किया है लेकिन भगवान परिक्षा उसी की लेते हैं जो परिक्षा के काबिल होता है और एक दिन जीत भी उसे जरूर मिलती है क्योंकि एकदम हम कुछ भी पा नहीं सकते लेकिन धीरे धीरे परियास करने से एक दिन हमें सब कुछ मिल जाता है ये ठंड का कोहरा भी हमें बहुत बड़ी प्रेडना देता है हमने दूर तक रास्ता नजर नहीं आता लेकिन हम एक एक कदम बढ़ाते हैं तो अपनी मलजिल तक पहुंच जाते हैं अपने आप पर विश्वास रखो जब लोग आप से कहें कि आप नहीं कर सकते उसी कार्या को अपना जनून बना ले क्योंकि काम्याबी की कोई उम्रिया सीमा नहीं होती जब जागो तब ही सवेरा खुद पर विश्वास कर आगे बढ़ो मेहनत करो कोई भी कार्या छोटा या बढ़ा नहीं होता एक छोटी सुरुवात से ही हम एक दिन उन्चाईयों की बुलंदियों तक पहुंच जाते हैं खुद पर विश्वास रखो और मेहनत करते रहो क्योंकि अब आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे बच्चे आपने बहुत लंबे समय तक दुखों को सहा है लेकिन इनसान लंबे समय तक एक ही परस्थिती में नहीं रह सकता अगर आज दुख है तो बहुत जल्द सुख भी आएगा और आप अपनी मन्जिल के बहुत करीब पहुँच चुके हो बस मेहनत करते रहो और आपकी काम्याबी सुनिश्चिती ही है जो बुरे वक्त में आपके अपने आप से दूर हो गए है जब आप काम्याब होंगे तो सब आपके पास लोट आएगा उससे भी कहीं जादा आपके बाबा आपको देंगे जो बीद चुका है वो आपका अतीद था उसके लिए दुख ना करें और ना ही भविश्या की चिंता करें वर्तमान में जीएं क्योंकि आपका भविश्या बहुत सुनहरा होने वाला है अपने बाबा पर विश्वास रखें बस मेहनत करते रहें बहुत जल्द काम्याबी आपको जरूर मिलेगी सदा खुश रहें सदा जबते रहें ओम साइराम हर हर महादेव